बिस्मिल्लाई रख्मारी रहीम, डियर स्टुडेंट्स, असलामुलेकूं उमीद करता हूँ, आप सब खेरिये से होंगे और आप अपना और अपने फैमिलीज का और बाहिर लोगों का भी ख्याल रख रहे होंगे डियर स्टुडेंट्स, हम प्रिवियस लेक्चर में बात कर रहे थे लैंड रेविन्य एक्ट नाइटीन सिक्टी सेवन के चैप्टर सिक्स पर उसमें हमने लास्ट जो प्रिवियस लेक्चर जो हमारा गुजर चुका है उसमें हमने पढ़ा था कि रिकॉर्ड क्या होता है रिकॉर्ड रखना क्यों जूरूरी है रिकॉर्ड का वो क्यों एहमित के हामिल है इन तमाम बातों पर हम पहले बात कर चुके हैं लेकिन थोड़ा-थोड़ा सा आपको उवर्वियू देता चलो ताके आप एक तसलसुल के साथ इस लेक्चर को भी इंजोय करें और इस लेक्चर को अच्छे से समझने की भी साथ कोशिश करें तो मैंने आपको बताया था कि जो record का मतलब है हिसाब किताब रखना यानि किसी चीज का हिसाब रखना किसी चीज का अंधर आज रखना हिसाब रखना के कोई काम कब हुआ था या कैसे हुआ था तो हम इस हिसाब किताब रखने या अंदराज करने के अमल को रिकॉर्ड कहते हैं चलिए अब हम इस रिकॉर्ड को जमीन के मुतलिक पढ़ेंगे कि जमीन के मुतलिक रिकॉर्ड जो होगा वो किस नुएत का होगा या वो कैसा होगा कोई काम कैसे वगूपजीर हुआ है यह सब रिकॉर्ड ही कहलाएगा तो आज के लेक्चर में हम रिकॉर्ड पर बात करते हुए हम अपने असल सेक्शन की तरफ बढ़ेंगे उससे पहले मैंने आपको बताया था इंट्रोडक्शन में कि यह सेक्शन डील करता है सेक्शन 39 मसलन सेक्शन 39 में जो बताया गया था उसमें रिकॉर्ड को दो हिसों में हमने तक्सीम कर लिया था उसको हमने दो हिसों में तक्सीम कर लिया था दो हिस्सों में तक्सीम क्यों किया ताके आपको असानी के साथ समझ में आ जाए कि हम किस record की बात करने जा रहे हैं अब इसमें दो ही तरह के record हैं एक record होगा record of rights यानि कि हकूप से relevant जो record होगा और दूसरा record क्या है periodical record क्या होंगे वो हम पहले भी discuss कुछ कर चुके हैं और मजीद थोड़ा सा और discuss करेंगे ले जी हमने अपनी सहूलत को सामने रखते हुए students ताके इस बात को असानी के साथ समझ लें उसको हमने दो हिसों में तक्सीम कर लिया पहली बात में हमने जाना कि ये record क्या होता है record का मतलब हमने जान लिया कि हिसाब किताब रखना या अंदराज करना उसके बाद हमने जाना कि record कितने किसम के हो सकते हैं तो हमने simple record तो वैसे बेशुमार हो सकते हैं लेकिन हम इस section को जो complete करेंगे वो section को complete करते हुए हम record को विलहाल दो कैटा करीब में लेके जा रहे हैं एक किसम उसकी है record of rights और दूसरी किसम है periodical records फिर हमने देखा कि ये आखिर पिरोडिकल record क्या है देखिए ये लफ्स period से निकला है periodical तो जहिर सी बात है कि कुछ चीजे इसमें ऐसी discuss होंगी जो जमीन से मुतलका तो होंगी लेकिन वो periodical नहीं होंगी वो फिर क्या होंगी record of rights होंगे जमीन है अब हम जानना चाहते हैं कि उस पर किस का कब्जा है या उसकी मिल्कियत क्या है वो किसकी मिल्कियत में है जब इस किसम के record भी हम जाएंगे तो ऐसे record को हम record of rights कहींगे अच्छा फिर हमने बात की थी पिरियोडिकल record की अब पिरियोडिकल का जो लफजी दर्जमा है इसका मतलब होता है दोर period हम period बोल देते हैं न कि कितने period तक होगा ये काम या कितना short period होगा कितना long period होगा तो ये long या short period से ही निकल रहा है पिरियोडिकल जिसका मतलब है खास अर्सा वक्फा पिरियोड दोर जो आपको इजी लगए आप उसको समझ लीजी अब आपको मज़ीद समझाने के लिए हम यूँ कह सकते हैं कि जैसे हर महीने कोई न कोई रसाला शाया होता है अब इसका भी एक दोर है अब इसको हम इस record को हम record of rights में तो नहीं न लेकि जा सकते नहीं इसको हम हमेशा जब भी कोई बात दोर की आएगी तो हम समझ लेंगे कि ये periodical record की बात हो रही है मसलन एक रसाला जो है वो तीन माँ में शाया होता है एक रसाला छे माँ बात शाया होता है और एक रसाला ऐसा है जो हर माँ शाया होता है अच्छा लेंजी हमने यहां तक तो समझ लिया कि ये periodical record के हैं अब इसकी चोटी सी एक मिसाल भी ले लें ताकि आप मेरे नए सेक्शन के साथ अराम से टच हो सके क्योंकि ये lecture जो है ये chain की तरह एक दूसरे एक साथ connected है आप पिछले सेक्शन को अच्छे से समझते जाएंगे अगले सेक्शन जो आपके सामने आएंगे वो उसके लिए आपकी जो समात होगी वो बहुत असान हो जाएगी तो periodical record की मिसाल ऐसी है जैसे खसरा गड़ोरी है फसले किस जमीन पर है किस तारीक से है कौन सी फसल काश हो रही है एक ही वक्त में मुक्तलिक फसले भी काश हो सकती है आपने देखा होगा कि गंदुम है तो उसके साथ कोई नखी और भी काश्ट होई होती है जरूरी तो नहीं है कि भी अब एक साल में सरव एक ही काश्ट की जाएगी फसल या चावल है उसके साथ मगई है और उसके साथ जो है अलावा अब चावल और कपास इन दोनों का एक सीजन है कि कितनी जमीन पर कपास काश्ट हो रही है और कितने पर चावल हो रहा है अब ये तमाम रिकॉर्ड और फिर ये देखा जाए कि कौन सी जमीन बंजर रह गई है और कौन सी जमीन जेरे कास्त लाई जा रही है अब ये सारे के सारे रिकॉर्ड को जिसे हम देख रहे हैं ये रिकॉर्ड क्या कहलाएगा पिरियोडिकल रिकॉर्ड ले जी हमने अब पिरियोडिकल रिकॉर्ड भी समझ लिया अब जरा सा आगे बढ़े अब देखें दो मिसालें वापके दिमाग में उनी चाहिए है कि जब हम जमीन के मालिकी बात करें कि इसका ओनर कौन है इसका पॉजेशन किसके पास है कितना हिसा है किस हिसे पर कितना काबिज है तो आप समझ लीजिए का कि बात अब record of rights की है और जब फसल की बात की जाए तो अब आपको कहना ना पड़े आप खुद से समझ लें कि अब लवज पिरोडिकल में हम एड़ हो चुके हैं अब हम इसमें various section को तो पढ़ रहे हैं कि कौन सा section किस की तफसिल बता रहा है अब हमने बात की record of rights की हमने उसमें जान लिया कि record of rights क्या है देखो बच्चो मैं आप से पहले भी discuss कर चुका हूँ कि आप अगर record के नाम से ही वाकिफ नहीं होंगे तो आप किस तरह से अपना right claim करेंगे देखे claim तो हम तब ही कर सकेंगे जब हम record के बारे में कुछ जानते होंगे यानि कि आगर आप civil record जाएं उसमें आप देखें 100% जो sulfide होते हैं वो record उसमें involved होता है उनमें 100% record involved होता है अब अगर आप record की समझ बूज रखते हैं तो आप record को दुरुस्त तरीके से देख सकते हैं बढ़ सकते हैं जान सकते हैं और उसकी जाल परताल भी कर सकते हैं जान परताल करना क्यों जरूरी है डेफिनेटली जान परताल के बाद ही असल इनसाफ आपके पास मुझूद होगा अब अगर हम देखें कि record को कौन दुरुस्त कर सकता है कौन मेंटेन रख सकता है या उसमें तबदिली कौन कर सकता है अब इन तमाम बातों का अगर आपको बहुभी बहुभी इल्म होगा तो तब क्या है जी आप इन मामलात को असानी से देख सकते हैं मिसाल के तोर पर मैंने आपको कहा था कि अगर हमने जानना है कि जमीन का माली कोन है तो इसके लिए हमें एक रिकॉर्ड की जूर्ट पड़ेगी न तो वो रिकॉर्ड क्या होगा वो इन्तिकाल होगा यानि कि जब हम इन्तिकाल को देखेंगे तो हमें समझ आ जाएगी इसका असल ऑॉनर कौन है लेकिन जब आपको पता ही नहीं होगा कि भई रिकॉर्ड क्या चीज़ है रिकॉर्ड किस बला का नाम है इन्तिकाल किस बला का नाम है तो फिर क्या होगा आज कल की दुनिया आपको fraud में easily involve कर देगी आपके साथ fraud भी हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा तो बच्चो record के बारे में information होना बहुत जरूरी है और ये record जो इंतकाल का होता है वो पटवारी के पास maintain होता है या तैसिलदार के पास होता है फिर हमने देखा section जो है 39 है अब जो section 39 में उसने पहली बार बता दी के record of rights के हैं और periodical records के हैं वो हमने तफसील से पढ़ लिया है अब हमने जाना के section 39 क्या कहता है वो कौन से एहम documents होंगे जो इसके साथ attach किये जाएंगे या हम दूसरे लफ़ों में ये कह लें कि अब इस जमीन में कौन सा हग किसके पास है इस बात कर record रखना ये कहलाता है कि record of rights है तो इस section में हमने पढ़ चुके हैं कि वो कौन से documents हैं जो record of rights को establish करेंगे यानि कौन से वो record होंगे जो document को record करने के लिए जो documents दरकार होंगे और फिर हमने एक और बात की थी साधा लफ़ों में कि record करने के लिए कौन से documents लगाए जाएंगे हमने point one में पढ़ था कि हर state का कोई न कोई record तो होगा बलिवो state छोटी हो बड़ी हो या जैसी भी हो वो record जरूर maintain किया जाएगा उसका और point two में हमने पढ़ लिया था कि record of rights कौन से documents शामिल किये जाएंगे उसके बात तीसरे में हमने पढ़ था collector ये revenue का ऐसा बयान जो सापित कर दे किसी इसको कि वो कौन से शकास हैं जो इस जमीन के मालिक है और point one में मैंने बताया था आपको कि अब इस जमीन में जो जमीन का जो मालिक है उसके आपस का relationship क्या है उसके बारे में मैंने आपको बताया था यानि कि कौन कुराया वसूल करेगा कौन नफ़ा वसूल करेगा कौन ऐसा है जो ये तमाम तर जमेदारियों को निमाने का पाबंद होगा अब पॉइंट टू में मैंने बता दिया था कि सिंपल कि उस बंदे का interest का है तालू का है जमीन के साथ आखिर वो किस हद तक उस हिस्से का मालिक है इसमें वो मालिक है मजारा है या जिस तरहा की भी वो कोई अदाईगी करेगा तो वो किस को करेगा पॉइंट थ्री में मैंने फिर बताया था आपको कि वाजबात की जो अदाईगी है वो इसके बार में बताया गया कि वो गॉइंट को किस तरह करेगा ठीक है उसके बाद फिर ये तमाम पॉइंट इसमें लिखे जाएंगे और यही कहलाएगा आपका रिकॉर्ड फ राइट्स एंड डाकॉमेंट इंग्लूड देर इन उसके बाद हमने बात की थी के उसके बाद हमने बात की अस्टेट्म फ कस्टम रिस्पेक्टिंग राइट्स अनलाबिल्टी यानि के रस्म और रवाज की मताबिक ही किया जाएगा अब मैपॉपी स्टेट उसका एक नक्षा बना दिया जाएगा कॉईंट डी में हमने बात की थी के बाद ओफ राइविन्यू ने सुभाई हकुमत की आजज़द से लाज़िक करार दे दिया है कोई ऐसा डाकॉम käyt जिसको बाद ओफ राइविन्यू है निया टापिक है लेक्चर जिसके ओपर होगा वो सेक्शन चालिस पर आज हम डिसकस करेंगे तो बचो आज का ये सेक्शन जो है चालिस सेक्शन नंबर फॉर्टी मेकिंग आफ स्पेशल रिवियन आफ रिकॉर्ड अफ राइट्स ये नहायत ही ये एहमियत का हामिल है वैसे तो ये रिकॉर्ड इटसेल्फ पूरा चैप्टर इंपोर्टन है लेकिन ये सेक्शन आप पढ़के इन्शाला आप जानेंगे कि ये हमारी लाइफ में जो रोज वर्रा के जो मामलात हैं उसमें ये कितना अमल दखल ये करेगा तो सेक्शन जो चालीस है उसको हम अगर देखें वो बता रहा है कि मेकिंग ऑफ स्पेशल रिवियन ऑफ रिकॉर्ड ओफ राइट्स अगर कोई खास नजर सानी करनी है तो वो कैसे की जाएगी आपको थोड़ा सा एक ओवर्वियू देता चलूँ वो इत एप्सक्राइब लाइड पर रिविड़ाने का प्सक्राइड सार्वियू जर प्सक्राइड टिस प्नूट ग्सिख रिवियू or that the existing record of rights for any state requires special review and the Board of Revenue may by notification or direct that a record of rights be made or that the record of rights be specially revised as the case may be. बच्चों हमने पहले पढ़ा कि अगर कोई नजर इसानी करनी है तो वो कैसे की जाएगी यानि सेक्शन में वो ये कहना चाहता है कि Board of Revenue या महमे माल के Board के Notice के अंदर अगर ये बात आ जाए कि जमीन का कुछ हिस्सा जो है वो जो फला फला जमीन का जो कुछ हिस्सा है यानि कि अभी तक उसका Record of Rights जो है वो कम्पलीट नहीं है सादा लफ़ों में क्या है कि अगर Board of Revenue के Notice के अंदर सिर्फ ये बात आ जाए कि जमीन का कोई ऐसा हिस्सा मजूद है जिसका Record of Rights अभी कम्पलीट नहीं है या बना ही नहीं है या बनाया नहीं है या उन्होंने नहीं नहीं बनवाया यानि अभी इसकी मिलकियत के जो डाकुमेंट्स जो है वो अभी बनने ही नहीं है त्यार ही नहीं हुए है आपने अक्सर देखा होगा कि पाकिसान में ऐसे बहुत से अलाके है जिनका अभी तक बंदोबस्ती रिकॉर्ड त्यार ही नहीं हुआ है ऐसे बहुत से अलाके हैं अब मैं नाम नहीं रहना चाहता है बहुत से ऐसे अलाके अभी भी मुझूद है जो रुवायती तरीके के कार्गमता भी खरीद और फरोग करते हैं और ये मेरे ख्याल से कम इलमी है ये आपको रिकॉर्ड ओफ राइट्स को मेंटेन जरूर करना चाहिए अपडेटिड होना चाहिए आपका रिकॉर्ड ताके कल को किसी भी तरहां की आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े अब हम क्या है जी एक जमी ले लेते हैं वो बले 20 ला की हो 4 की हो kalau की हो साट की हो या करोड की हो लेकि हम जमीन का टुकडा तो ले लेते हैं लेकिन उसकी जो डाकुमेंटेशन है उसके ओपर हम वोरी नहीं करते है बस ठीक है कोई कहता है जी आप स्टाप्रिंम पे ले ले tip काफी है कोई किस तरह कर लेता है अभी रिसेंटली एक केस आया है हमारे पास अब उस केस का आप सुनेंगे तो आप भी हंसेंगे कि दुनिया में आज भी ऐसे लोग मजूद हैं जो इन रवायती तरीका कार्ट से हट के भी वो खरीद और फ्रोग कर रहे हैं वो मैं आप से डिसक्स करना चाहूँगा क्योंकि ये बातें आपके लिए बहुत एहमेद के आमिल हैं आप इन बातों को खातिर में लाके बुरे नुकसान से बच सकते हैं अब मेरे पास एक केस आया है अभी कुछ दिन पहले अब वो डाकुमेंट्स उनके पास एक भी मजूद नहीं है प्रोप्रटी है उनकी तकरीबन बीस मरले के करीब अब 20 मरले की प्रॉपटी है और ये दो मरले की उनकी जो ये दुकान है जिसे कमर्शल प्राट का जाता है अब ना तो उसके काखजाद हैं और ना ही घर के कोई काखजाद हैं अब उनके जो बड़े सरवराहां थे अब वो गिंती के तीन पेज मुझे देते हैं कि जनाब हमारे पास ये रिकॉर्ड है अब वो रिकॉर्ड जब मैंने देखा नहायत ही वुसीदा काखज वो जो बच्चों की छोट छोटी सी नोट बूक नहीं होती दो दो तीन तीन रुपे वाली पांच पांच रुपे वाली अच्छा वो भी फटा हुआ पेज उसके मुख खरी दी उसके गवाहन कितने दे कुछ आता पत्त नहीं है अच्छा वो जो दुकान है कमर्शल रहाईशी प्लाट है उसके इसके हिसात भी ऐसा ही कुछ है आप उनकी बेवकूफी का अंदाज़ा देखिए कि इतनी बड़ी डील वो कर रहे हैं सिरफ ये छोटे आप देखें ना आप किसी के पास अगर ये डागुमेंट्स लेके जाएं कि भाई ये है हमारे पास प्रूफ तो वो हसेगा हमारे उपर के भाई ये तो बच्चों वाली बाते कर रहे हैं तो बच्चों कहने ये चाहता हूं कि जब भी आप कोई प्रॉप्टी परचेज कर तो आप के पास जो उसके डाकुमेंट्स हैं वो जरूर होने चाहिए और वो डाकुमेंट्स अपडेटिड भी होने चाहिए ऐसा नहीं है कि मजूदा साल में जो डाकुमेंट्स की वैलियू है वो कहते हैं कि उसके पास असल फर्द मिलकियत हो या उसका दोर का जो prescribed manner होगा उसी हिसाब से आपके पास record जो है updated होना जरूरी है तो बच्चो updated जो record है वो कैसे होगा ये मैं section बताने से पहले आपको बता देता हूँ ताके आप इन बातों को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़े जब ये बाते आपके practical तरीके से आप इनको समझ लेंगे तो इन्शाला ये section समझना आपके लिए कोई बड़ी बात न होगा देखें सबसे पहले जब आपको property purchase करते हैं तो आप सबसे पहले फर्द मिलकियत देखें कि आया उसके पास फर्द मिलकियत है ये फर्द मिलकियत क्या है फर्द मिलकियत इस बात का सबूद है कि वो उस जमीन में उसका मालिक भी है या वो आपके साथ कोई fraud कर रहा है नंबर एक नंबर दो जब आप फर्द मिलकियत देख लेते हैं उसके ओपर लिखा होता है के भई फला फला मर लेवे इतना है वो कापीष कहिए इतने का वो माली क्या तो आप अराम के साथ उसके साथ यह वह पर जेखते हैं एक चीज़ बलके देखनी भी चाहिए कि जिससे आप प्रॉप्टी परचेस कर रहे हैं आया वो उसका ओनर है या उसके बाकी के ओनर भी साथ है यानि कि ऐसे दुनिया कि मुश्तरका खेवड़दार है मिसाल के तोर पर एक घर के पांच लोग हैं ये पांच अफराद है अब वो उस प्रॉप्टी में बराबर के हिस्सेदार है अब वो एक बंदा तो नहीं तो ऐसे बेच सकता सबके नाम से जाहरी बात अब वो अपने नाम की तो प्रॉप्टी सेल कर सकता है अपने हिस्से की जमीन तो सेल कर सकता है लेकिन बाकियों की शेल नहीं कर सकता या ऐसे कर ले कि घर के छे अफराद हैं और उनसका जो सरबरा है वालिद है वो फोत हो चुपह अब क्यहाँ जी अभी भी सेल नहीं हो गी प्रॉप्टी आपके नाम हो ही नहीं नहीं सकती अब आप सोच रहे होंगे कि सेल क्यों नहीं हो सकती भई प्रॉप्टी वो देने वाला हम लेने वाले पैसे पूरे उसके हैंड आउवर कर रहे हैं तो फिर क्यों नहीं हो सकती तो कानून ये कहता है अगर आपने टी पिये पड़ा होगा ट्रांसफर आप प्रॉप्टी एक्ट उसमें भी ये बताया क्या है और ये लैंड रेविन्यू में भी बताया जा रहा है कि सबसे पहले विरास्ति इंसकाल होगा अब देखे ना एक बंदे के नाम अगर वो जमीन है दस मरले की और उसके पीछे उसके बच्चे हैं आठ या दस या जितने भी हैं वो ड्रेक्ट तो नहीं ना सेल कर सकते पहले वो जमीन उस वालिद से विरास्ति तोर पर उन में मुंत्किल होगी फिर जाके वो बियान देंगे आपको अपनी हद तक कि जनाब हम अब ये जमीन का हिस्सा फला फला के नाम करते हैं ये है वो तरीका जिससे आप असानी से मुश्किलात से बच्चते हुए प्रॉक्टि को अपने नाम करभा लेते हैं तो मैंने दो ही असूल बताए हैं प्रॉक्टि को sale या purchase करने के वो कौन से है number एक कि जब भी आप कोई property लेने लगे तो पहले देख लेंज की फर्द मिलकियत फर्द मिलकियत पें दो बाते जाहिर होंगी कि आफिर जो जगा आप purchase कर रहे हैं वो उस honor की है या वो आपके साथ fraud कर रहा है दूसरे नमबर पर अगर तो कोई सरवरा है जो फोथ हूचुका है अब उनके बच्चे आपको पर्चे सेल कर रहे हैं तो जरूरी है कि पहले वो विरास्ति इंतकाल करवाएं अब आपने देखा होगा हमारे हाँ एक कस्टम बना हुआ है कि जो प्रॉपर्टी को पर्चेस करेगा वो ही तमाम तर अफराजाद उठाएगा भई देखें आप विरास्ति इंतकाल करवाना ये तो उन लोगों का राइट है जिनका ये लिक जुड़ा हुआ है यानि कि जिन प्रॉपर्टी पर्चेस करेगा वो ही A to Z सारे काम करेगा देखिए इंसानियत भी कोई चीज़ होती है ये आज जो हमने रस्म और रवाज अपने तोर पे बना दिया है ये नहायत मुश्किलात का सामने है अच्छा ऐसा नहीं है कि आपने अगले के हिस्से में डाल दिया तो आप बच जाएंगे जब आप भी कोई प्रॉप्टी लेने लगेंगे तो ये नजला आपके ओपर भी गिरेगा तो खुदारा मैं आप सबसे घुदारिश करता हूँ कि इस रस्म और वाज को आप बदलिए कुछ काम जो आपके करने के हैं वो आप खुद करिए हिस्से क्या है आप दूसरे के लिए असानी पैदा कर रहे होते हैं और जब दूसरे के लिए असानी करेंगे तो ये हमारे नभी पाकसले सलम का भी फर्मान है कि जो दूसरों के लिए असानी पैदा करेगा अल्ला उसके लिए खुद असानी पैदा कर देता है अब ये जमीन का मुश्किल बना दिया है हम लोगों ने कि इनसान अगर खरीदने भी हो तो वो सो बार सोचता है कि आया इसको खरीदें या ना खरीदें अब खरीदेंगे तो भाई इसमें तो जो मुश्तरका खेवट दारा रहा है वो तो बंदे ही बहुत हैं अब भाई 14-15 बंदे हैं उनको जमा कौन करें अब किसी का जाविया इदर है तो किसी का जाविया हुदर है कोई मुलतान रहाश पजीर है तो कोई करेची रहाश पजीर है या कोई सर्बोता है तो कोई स्याल कोट है अब कहा जी उनको कैसे बुलाया जाए जी ये भी एक सवाल पैद होता है तो इस से बँचने के लिए भी एक तरीके कार बुजूद है आपने देखा होगा कि पावर अफटार्निक अनाम सुना होगा आपने पावर अफटार्निक कितनी किसम की होती है आपने सुना हुगा साधर लबजों में मुक्तार आम, मुक्तार खास आप क्या करते हैं मुक्तार आम बना देते हैं किसी को या मुक्तार खास बना देते हैं किसी को के भाई मेरे फलाँ फलाँ की जो प्रॉपटी है इसका जो तमाम तर जो भी मामलात वो देखेगा वो मेरा ये भाई देखेगा या फलाँ जिसको आप मुक्तारेखास सुनते हैं वो देखेगा मिसाल के तोर पे छे भाई हैं मुश्तर का उस हिसे में वो बराबर केसेदार है अब छे भाई जो हैं उनमें से पांच जो हैं वो बाहर चले जाते हैं काम की गरस से या वैसे वो रहाईशी उनकी बाहर है आउट ओफ कंट्री में अब वो क्या करें भई अब वो जाने से पहले या वहां जाकर एक मुक्तारे खास या मुक्तारे आम उसके नाम लिख देता है जो मौके पे दो दोता हैं और वो यह तहरीर करता है कि भई हमारी तरफ से हमारी तरफ से फ benevol formats प्रॉपर्टी जिसका हम बराबर हिसे दा और कम कारक हम पूरे के पूरा हक इसको देते हैं और उसके ओपर भी सिशनाक्ति कार्ड के जो नमर ấy वो लिख दिया जाता है दो कभारान के न 50 यह दिया जाता है तो फिर क्या है जी पावर ओफ वटारनी आपका ये जो सेल परचेस का जो मामला है उसको ये असान बना देता है तो अब ये दिमाग में रखिएगा कि अगर कोई बंदा मौके पर मजूद ना है वो या तो आउट ओफ कंट्री है या फिर वो शहर से बहुत ज तो फिर क्या होता है जी आप जब टेस्ट करवा लेते हैं उसको आप ओके करवा लेते हैं फिर आप उसके बिहाब पे तमाम तरह की जो ट्रांसक्शन है वो आप इजी ली कर लेते हैं ये थे वो तमाम छोटे छोटे नकाद जो आप की नजरों से हमेशा गुजरेंगे या गुजर रहे होंगे या जिनके नहीं गुजरे वो इन तमाम बातों को सामने रखेंगे तो अमीद करता हूँ कि अब ये तमाम जो छोटी छोटी खरापी हैं जो हमारे हाथ से जो पैदा की जा रही हैं आप उनको दूर करेंगे नेक्स इंशालल वीडियो में आपको बताऊंगा कि पावर और टार्नी जो दो तरह के होते हैं स्पेशल और जर्नल इन में क्या डिफरेंस है और उसके बाद मैं इंशालल आपको बताऊंगा कि ये जो जमीन का जो हसूल है वो किस तरह किया जता है उसको कैसे इजी तरीके से आप सेल कर सकते हैं इजी तरीके से परचेश कर सकते हैं वो इंशाले मैं नेक्स वीडियो में बताऊंगा अब इन तमाम को अगर आप सामने रखें और आप पढ़ें इस सेक्शन को कि सेक्शन नमबर 40 क्या कहता है तो अब आप इस सेक्शन को अराम से समझने के काबिल हो जाएंगे अब हम पढ़ते हैं सेक्शन 40 कि सेक्शन 40 क्या है उसके उपर हम तफसीर से बात करते हैं कि सेक्शन 40 जो है